और मेरे प्यारे बच्चों, capacitors विद dielectrics, अलग-अलग कॉम्बिनेशंस को हम देखेंगे। बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही खूबसूरत, अ, कॉन्सेप्ट है ये, बहुत ही जोरदार प्रॉब्लम्स बनती हैं इसमें। इसको सीखने के लिए मेरा रामबाण तरीका, जिसको हम बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस मेथड, सीखेंगे। और वो कैसे करेंगे ध्यान देते हैं। हम जिनके बीच में capacitance निकालना है, हमें निकालना है capacitance, लेट से capacitance हमें चाहिए ए के बीच में और बी के बीच में, तो हमने कहा let the potential of A be V, potential of B be शून्य। अब ध्यान दो, इस पर्टिकुलर प्लेट में जो मिडिल प्लेट, मिडिल रीजन है वो साफ-साफ इक्विडिस्टेंस है, यानी ए, ए से इस पर पहुँचने में जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा वो सेम होगा। तो हमने कहा लेट अस से इसका पोटेंशियल, इस प्लेट का पोटेंशियल एक्स है। मैं वाह सर क्या बात है, V O X, V zero X. अब इसका मॉडिफाइड सर्किट बनाओ, ये ए है जिसका पोटेंशियल वी है, ये बी है जिसका पोटेंशियल जीरो है और बीच में है एक्स। तो पहला capacitor ए और एक्स के बीच में लगा हुआ है और दूसरा capacitor एक्स और बी के बीच में लगा हुआ है। Obviously this is a series circuit. Please remember, आपके पास अगर सीरीज सर्किट C one C two हो, सी वन सी टू हो मेरे बच्चों, तो सी इफेक्टिव का फॉर्मूला आपको याद है, C one into C two upon C one plus C two. कई बार ये लगाइए, ये तब लगाया करो जब तुम्हारे पास वैल्यूज कांस्टेंट के रूप में दे रखी हो, लेकिन अगर वैल्यूज वेरिएबल के रूप में दे रखी हो तो क्लासिकल फॉर्मूला लगाओ, that is equal to one upon C one plus one upon C two. आओ देखते हैं व्हाट इज सी वन। सी वन अगर नोटिस किया जाए तो E naught A by D के साथ के वन है और C two E naught A by D के साथ के टू है। और सॉल्व करते हैं बच्चे, वन बाय सी इफेक्टिव की वैल्यू कितनी आ गई, ध्यान दो उल्टा हो जाएगा, D by E naught A K one plus D by E naught A K two, D by E naught A common, one upon K one plus one upon K two. मेरे बच्चों इजी प्रश्न है, अगर नोटिस किया जाए तो सी इफेक्टिव की वैल्यू कितनी आ जाएगी, मैं पूरा सॉल्व करके लिख रहा हूं, E naught A by D तो आ जाएगा और साथ में के वन के टू ऊपर आ जाएगा मेरे बच्चे, और के वन प्लस के टू नीचे आ जाएगा। तो this is a very beautiful problem, a very beautiful solution. तो बोलो सर क्या ही रखा था, सीरीज था, सीरीज तो हम कर ही लेते। यस बेटा, हर सर्किट या तो सीरीज या तो पैरेलल या तो उनका कॉम्बिनेशन होगा। मैडम हम कैसे जानेंगे कौन सा सीरीज है कौन सा पैरेलल है, उसको समझने के लिए हम एक और प्रॉब्लम देखेंगे। आइए देखते हैं।
ये सामने है एक प्रॉब्लम। आई होप अगर आपको समझ में आ गया है तो बच्चों पॉज करो और इसे सॉल्व करने की कोशिश करो। आपके सामने प्रॉब्लम है, आप नोटिस कीजिए, अगर ए का पोटेंशियल मैं V मानता हूं और B का पोटेंशियल मैं जीरो मानता हूं तो ये वाला capacitor V और जीरो, V और जीरो और V और जीरो है। तो ऑब्वियसली ये तीनों किसमें हैं? पैरेलल में हैं। तो आपने कहा A लिखा जिसका पोटेंशियल V है, आपने B लिखा जिसका पोटेंशियल जीरो है। पहला capacitance C1 आपके सामने, दूसरा आपके सामने C2, तीसरा आपके सामने C3। तो इनके capacitance को जोड़ दो तो C इफेक्टिव क्या हो गया? ये हो गया C1 plus C2 plus C3। शायद फॉर्मूला पता है, तो बेटा फॉर्मूला क्या आ गया? E naught A by three D. Sir ये थ्री डी कहां से आ गया? अरे ए बाई थ्री है ना बेटा, पूरी प्लेट का एरिया ए है, तो इसके पास तो ए बाई थ्री ही अवेलेबल है ना, तो ए बाई थ्री आ गया। साथ में K one, similarly E naught A by three D K two plus E naught A by three D K three. Obviously the option is or the, uh, the common is E naught A by 3D common हो गया है, ये K1 है, ये K2 है, ये K3 है, और ये एक हलवा प्रश्न है। लेकिन बेटा ये हलवा प्रश्न आपको, आ, ये हलवा प्रश्न आपको उस लेवल पे के लेके जाता है जहां पर आपको सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन को आइडेंटिफाई करने की ताकत मिलती है। पोटेंशियल सेम है, यानी कि वो एक पैरेलल कॉम्बिनेशन है, पोटेंशियल डिफरेंस सेम है। तो हमने कहा सर बड़ा जबरदस्त था भाई साहब, बड़ा इजी भी था और ऐसे क्वेश्चन हमें आते भी हैं सर। लेकिन क्या हम अगला क्वेश्चन भी कर सकते हैं? आपके सामने है ये, बहुत इजी है सर, अगर बहुत इजी है जरा बताना, K one K two series में है कि पैरेलल में, और K three K four series में है कि पैरेलल में, और के वन और के थ्री कैसे हैं और के टू और के फोर कैसे हैं? अब ये जबरदस्त क्वेश्चन है। Let me tell you the wrong, the wrong circuit. बहुत सारे लोग इस सर्किट को जब सिंप्लीफाई करते हैं तो पता नहीं क्या कर देते हैं। ध्यान दीजिए, वो ए पर बनाते हैं सी वन, यहां पर बनाते हैं C three, K one K two वाले, फिर यहां बनाते हैं ऐसे, यहां बनाते हैं ऐसे, और इसे बना देते हैं। यानी ये सी वन है, ये सी टू है, ये सी थ्री है, ये सी फोर है, और ये रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है ये? आखिर क्यों मैं इसको रॉन्ग बोल रहा हूं? समझने के लिए let's go into the deep knowledge of potential difference. समझो, ध्यान दो, और ये जोरदार चीज सिखाने जा रहा हूं मैं आपको। नोटिस कीजिए, ए का पोटेंशियल तुम V ले लो, बी का पोटेंशियल तुम शून्य ले लो, कोई दिक्कत नहीं। ऑब्वियसली K1 और K2 के बीच की इस प्लेट के बारे में बात करो, इस प्लेट के बारे में, इसको इस प्लेट के बारे में अगर बात करो तो नोटिस करो बेटा, यहां से कहां से ए यहां से इस वाले capacitance में, dielectric में जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा, क्या वो यहां वाले में सेम होगा? क्वेश्चन मार्क नहीं होगा ना। क्यों होगा? अगर dielectric अलग है मेरे बच्चे तो पोटेंशियल डिफरेंस भी अलग होगा। तुमने कहा हाँ सर बोल तो सही रहे हो, यानी अगर इस प्लेट का पोटेंशियल एक्स मानूं और इस प्लेट का पोटेंशियल वाई मानूं तो मैं सही करूंगा, क्योंकि यहां से यहां वाई पहुंच रहे हैं, यहां से यहां एक्स पहुंच रहे हैं, एक्स से यहां जीरो पहुंच रहे हैं, वाई से यहां जीरो पहुंच रहे हैं। तो हमने कहा हाँ सर सही बोल रहे हो आप। तो अब हमको करना कैसे है? हमने ए लिखा जहां पर हमने वी लिखा, हमने बी लिखा जहां हमने जीरो लिखा, और लेट्स सॉल्व। ध्यान दो, इस वाले बंदे से पूछो सर नहीं एक्स और वाई लिखो सर, एक्स यहां लिख दो, वाई यहां लिख दो, दो और पोटेंशियल है। इस वाले से पूछो भाई तेरी दो प्लेट्स कितने पोटेंशियल पे हैं? सर एक तो मेरा वी पर है और एक मेरा एक्स पे है। हमने अच्छा सही बोल रहे हो यार, तो यानी कि कुछ ऐसा है क्या? हमने कहा हाँ ऐसा है सर, एकदम सही। ये वाला कैसा है सर? सर एक एक्स पे है और एक जीरो पे है। हमने हाँ यार सही बोल रहे हैं। हमने कहा ये वाला सर एक वी पर है और एक वाई पर है। हमने कहा सही बोल रहा है बच्चा। और बच्चा ये आ गया वी और जीरो, तो ये है circuit my dear, not this. This is wrong, extremely wrong, please understand. And that is the beauty of the problem. अगर आपको प्रॉब्लम समझ में आई तो प्लीज जोरदार कमेंट करें कि हाँ सर ये खतरनाक क्वेश्चन था और अब हमें आता है, क्योंकि हमें प्लेट्स देखनी है, पोटेंशियल देखना है, उसके हिसाब से डिसाइड करना है कि सीरीज कौन सा है और पैरेलल कौन सा है। सर्किट पे चलना सीखो मेरे बच्चे। तो, तो इसका मॉडिफाइड सर्किट मैं ऊपर बनाता हूं, देन विल सॉल्व इट। तो मॉडिफाइड सर्किट क्या हुआ? ए है, बी है, ये है आपके मेरे बच्चे सीरीज में और ये आपस में है आपके पैरेलल में। बोलो यस और नो, है ना? आओ जरा इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ध्यान देना, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत, बहुत ही इजी अप्रोच भी था हमारा। हमने कहा भाई ये सी वन है, ये सी टू है, अच्छी बात है, ये सी थ्री है, ये सी फोर है। तो बेटा C one C two series में है, सी थ्री सी फोर किसमें है? सीरीज में है, और आपस में किसमें है? पैरेलल में है। तो इन दोनों की वैल्यू कितनी आ जाएगी? और निकालते हैं, ये आ जाएगी वन अपॉन सी इक्विवेलेंट की वैल्यू आएगी इफेक्टिव की इस वाले पार्ट की, one upon C one plus one upon C two. ये कितना है? वन अपॉन सी वन कितना है? अब सी वन देखो ध्यान से, C one is, C one is, एक मैं लिख देता हूं, C one is E naught A by two D. अबे एरिया आधा हो गया है, एरिया क्या हो गया? आधा हो गया है, और के वन है, तो अब ध्यान देना यही आएगा हर बार। तो ये हो गया two D upon E naught A K one plus two D E naught A K two.
कॉमन क्या है, two D E not A और यहाँ पर K one plus K two by K one K two, ये आपका आ गया ऊपर वाली ब्रांच का। तो क्या आया ऊपर वाली ब्रांच का? ऊपर वाली ब्रांच का बेटा आ गया सी वन इफेक्टिव आपका जो है वो है E naught A by two D K one K two by K one plus K two. Easy. हमने कहा सर नीचे वाला सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है सर जी, नीचे वाले का सूट सी, इसको टू इफेक्टिव बोल देते हैं, कितना हो जाएगा सर? देखो E naught A by two D में कोई अंतर नहीं है। अंदर क्या आएगा मेरे बच्चे? K three K four by K one, sir K one कहां से आ गया? K three plus K four. Now these are the two effective capacitance of the upper and the lower halves. तो नेट कितना हो जाएगा मेरे बच्चे? पैरेलल है, पैरेलल, पैरेलल मतलब इन दोनों को ऐड कर दो, तो सी इफेक्टिव नेट की वैल्यू हो गई इन दोनों को add, obviously E naught A by two D बाहर आ रहा है और बच क्या रहा है K one K two upon K one plus K two plus K three K four upon K three plus K four. जोरदार, शानदार, जबरदस्त रिजल्ट आपके सामने है। और प्रॉब्लम उसी समय कमरे से बाहर चली जाती है जब मेरे बच्चे को सिंप्लीफाई करना आता है, और अगर सिंप्लीफाई करना आया तो मजा आया भाई साहब। आओ प्रॉब्लम नंबर तीन एक जोरदार प्रॉब्लम थी और शायद बच्चे को मजा आया होगा। बहुत सारे लोग इस प्रॉब्लम को गलत तरीके से करते हैं, मेरा बच्चा नहीं करेगा बिकॉज उसे अब पोटेंशियल लिखना आता है। हमने कहा हाँ सर सही है, एकदम सही है। जोरदार problem, problem number four, approach. I will not solve the problem now, it is you who have to solve it. और अगर आप सॉल्व कर पाते हैं तो आप कमेंट में इसका ऑप्शन, या तो मैं इसको सॉल्व करता हूं, एक और क्वेश्चन आपको देता हूं करने के लिए, कैसे अप्रोच होगा इसका, अप्रोच क्या होगा, आप कमेंट कीजिए इस प्रॉब्लम में हम कैसे अप्रोच करें यार। नोटिस करो, बड़ी जबरदस्त बातें हैं। अगर मैं कुछ बातें करूं तो बच्चा समझ जाएगा कि क्या करना है। सर देखो, इसको लिया v, इसको लिया जीरो। अब नोटिस करना मेरे बच्चे, अगर ये x है, I can not say this is x, I have to put it y। अगर ये z है तो I have to put w here, क्योंकि इतना इसमें इतने पार्ट में एक पोटेंशियल डिफरेंस, लेकिन सेम पोटेंशियल डिफरेंस यहां नहीं है। हमने कहा, कैसे करें सर, कैसे करें सर, कैसे करें, कुछ टेंशन ना लो मेरे प्यारे बच्चों, कुछ नहीं, मैं हूं ना। ओ भाई, हमने क्या किया, हमने कहा dot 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 काट दो। नाउ अगर इसका पूरा capacitance सी था, आधा ऊपर ले जाओ, आधा नीचे ले जाओ और आप सॉल्व कर लो। देखो ध्यान से, ए लिखो, ऐसे नहीं, ए लिखो, ए लिखो साथ में वी लिखो, बी लिखो साथ में जीरो लिखो, और अब आओ शुरू करते हैं। पहला है ए और एक्स के बीच में, दूसरा है एक्स और जेड के बीच में, तीसरा है जेड और बी के बीच में। सिमिलरली नीचे वाले एक दो तीन खतरनाक नहीं है, अगर आप समझ गए तो मजा आ जाना चाहिए। इसे कहते हैं जोरदार प्रश्न और कुछ नहीं। हाँ, बट ध्यान देना, ये, ये अगर C1 है K1 वाला, ये अगर C2 है K2 वाला, तो ये C3 नहीं है, C3 बाय टू है। ऐसे नहीं, थ्री बाई टू बराबर कर दोगे। C3 निकालो डिवाइड बाय टू करो, C3 निकालो डिवाइड बाय टू करो, C4 निकालो, C5 निकालो, and get a beautiful question right now available at your, कहते हैं ना जबरदस्त करना आना चाहिए भाई साहब, करिए, ट्राई कीजिए, इसका आंसर निकालिए, और आंसर जो भी आए तो मान के चलो अगर तुमने अप्रोच सही निकाला है तो आंसर सही ही होगा। ठीक है बच्चे, आगे एक और प्रश्न ऐसा ही और हलवा प्रश्न दिया है, लेकिन ध्यान देना पीछे वाले में ध्यान देना, ये डी बी की ये, ये सारे डी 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 हैं, ये पूरा एरिया ए है, लेकिन एरिया ए बाई टू होगा और डी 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 की कहानी अलग होगी, हमें समझ में आनी चाहिए। हमने कहा, ठीक है सर, आगे बढ़ गए। आपके सामने है कमेंट वाला क्वेश्चन। अगर आपने चारों क्वेश्चन अपने आप किए, मेरे साथ साथ किए, तो पांचवा आप जरूर अपने आप कर पाओगे। ट्राई करो and then please answer me comments में कि इसका आंसर क्या है। तो अगर आपको ये पांच प्रश्न आते हैं तो मान के चल इस टाइप के कैसे भी प्रश्न आए, चाहे वो NEET में आए, चाहे वो JEE MAINS में आए, चाहे वो बोर्ड्स में आए, चाहे एडवांस में आए, तुम कैपेबल हो करने के और तुम कर लोगे। ठीक है मेरे बच्चे, तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। लेकिन बिफोर दैट, अगर तुम्हें ये series of class twelfth important series जो हमने रखी है, अगर मजा आ रहा है तो प्लीज यार कमेंट करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों को भी बताओ। हम अपने प्यारे बच्चों को जेईई में फोड़ के दिखाएंगे, हर बच्चा फोड़ेगा मेरा अगर वो लगा रहेगा जबरदस्त तरीके से। मैं बार बार कहता हूं, पढ़ते रहो और फोड़ते रहो। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ बहुत जल्दी। बाय बच्चों।